वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जिसमें 62, 132 तथा 237 को भाग देने पर प्रत्येक दशा में समान शेष बचे। इस टाइप का क्वेश्चन आपके टेट में ज़रूर पूछा जाता है और वन मार्क्स तो इसमें आपको मिलता ही है। मतलब वन मार्क्स का जो इस टाइप का क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछा ही जाता है, वो चाहे पटवारी का हो, पुलिस का हो, जेबीटी एंट्रांस हो, jbt tet हो, टीजीटी हो, कुछ भी, उनमें ये ऐसे इस टाइप का क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। So how you can solve this question, तो मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इसको क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। तो इसमें ऑप्शन दिए है 25, 35, 45 एंड 27। तो देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, we have to subtract all these numbers to each other, मतलब एक दूसरे से इनको क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो सबसे पहला देख लेते हैं, 132 को हम माइनस करते हैं, 132 में से हम माइनस करते हैं 62। फर्स्ट स्टेप हमारा ये हो गया। सेकंड हो गया कि हम 237 में से 132 को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब हमने 237 में से ही किसको सब्ट्रैक्ट करना है, 62 को सब्ट्रैक्ट करना है। देखिए अब इसको सब्ट्रैक्ट करके 2 माइनस 2 0 एंड 13 माइनस 6 आ जाएगा हमारा 7। अब 7 माइनस 2 हमारा आ जाएगा 5 and 3 minus 3 0 and 2 minus 1 1। 7 minus 2 5 and 13 minus 6 आ गया 7 एंड 1। वे हमारे पास अब 3 नंबर्स आ गए हैं, 70, 105 एंड 175। अब हम क्या करेंगे, इसका क्या लेंगे, HCF, highest common factor. तो उसमें से, उसमें सबसे पहले हम 70 और 105 का क्या लेंगे, HCF. देखिए 105 एंड 70, 70 वन जा 70, अब वन जा जाएगा तो हमारा क्या आएगा यहाँ पे, बच जाएगा 35। अब देखिए 35 हमारा क्या बन गया यहाँ पे, अब यहाँ पे डिविडेंड था, अब ये हमारा डिवाइजर बन गया है और 70 हमारा क्या है, डिवाइजर था, अब ये डिविडेंड बन गया है। तो 35 टू जा 70 होता है, इसको सब्ट्रैक्ट करके 0 0, यानी हमारा यहाँ पे HCF 35 आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, दोबारा से इसको चेक करने के लिए कि हमारा आंसर सही है या गलत है, 35 को 35 और 75 का 175 का HCF निकाल लेते हैं, देखते हैं। अब देखिए 35 5 जा कितना होता है, 175। यस, it means हमारा 35 is the correct answer. ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा क्या जाता है, करेक्ट आंसर जाता है। सो, You can solve this question like this, like first of all आपको क्या करना है, इन सबको, इन सब नंबर को एक दूसरे से क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। और जो हमारे पास थ्री नंबर्स अवेलेबल होंगे उनका हमने HCF निकालना है और जो हमारा HCF होगा वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। यानी कि अगर हम इन नंबर्स को भाग थर्टी फाइव से भाग देते हैं तो हमारे प्रत्येक दशा में जो हमारा जो शेष फल है यानी शेष जो बचेगा वो समान ही बचेगा। तो it means thirty five is the correct answer. तो एक बार दोबारा से बता देती हूँ मैं, सब अगर बड़ी से बड़ी संख्या होगी तो इसमें आपने सब्ट्रैक्शन करना है, अगर छोटी से छोटी संख्या होगी तो इसमें आपने एडिशन करना है। तो बड़ी से बड़ी संख्या इस क्वेश्चन में हमसे पूछी है, तो सबसे पहले you have to subtract all these numbers with each other, एक दूसरे के साथ इसको क्या करना है, आपने सब्ट्रैक्ट करना है एक दूसरे से, और फिर जो भी नंबर आएंगे उनको उनका क्या निकालना है, HCF निकालना है, और जो भी हमारा HCF होगा वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। आपको क्वेश्चन इसी टाइप का दिया होगा, आपके केवल नंबर्स, ओनली नंबर्स चेंज हो गए यहाँ पर। Thanks for watching my video. मिलते हैं यहाँ पे छोटी से छोटी संख्या के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।